नमस्कार, आप देख रहे हैं Equality News और मैं हूं काजल आपके साथ। चलिए नजर डालते हैं आज की Primetime खबरों में इस वक्त की बड़ी खबरों पर। ED की जांच को लेकर आज भी विरोध प्रदर्शन जारी रहा। पुलिस ने सुरजेवाला समेत कई नेताओं को हिरासत में लिया है। कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने कहा कि हम कानून के गलत इस्तेमाल का विरोध कर रहे हैं। अगर ED कानून का पालन करता है तो हमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन ED कानून का पालन नहीं कर रही है।
नेशनल हेराल्ड मामले में कांग्रेस नेता राहुल गांधी के खिलाफ ED की जांच को लेकर कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता और नेता विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। दिल्ली में विरोध कर रहे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला और अन्य को पुलिस ने हिरासत में लिया। वहीं राहुल गांधी के ED के सामने पेश होने से पहले कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने राहुल गांधी के समर्थन में पार्टी मुख्यालय के पास प्रदर्शन किया। दिल्ली पुलिस ने उन्हें हिरासत में लिया। कांग्रेस कार्यालय पर भारी संख्या में पुलिस बल तैनात रहा। नेशनल हेराल्ड मामले में आज राहुल गांधी की ED के सामने पेशी पर उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता हरीश रावत ने तीखी प्रतिक्रिया दी। पूर्व सीएम हरीश रावत ने कहा कि सत्यमेव जयते सत्याग्रह होगा और ये लड़ाई गांव-गांव, गली-गली, कूचे-कूचे तक पहुंचेगी। कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने कहा कि हम कानून के गलत इस्तेमाल का विरोध कर रहे हैं। अगर ED कानून का पालन करता है तो हमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन ED कानून का पालन नहीं कर रही है। हम पूछ रहे हैं कि निर्धारित अपराध क्या है, इसका कोई जवाब नहीं है। किस पुलिस एजेंसी ने एफआईआर दर्ज की है, कोई जवाब नहीं। एफआईआर कॉपी भी नहीं।
We are protesting against the misuse of the law. If the ED follows the law, we have no problem. But the ED is not following the law. This is the PMLA Act. Now, this creates the offense of money laundering. So we are asking two or three simple questions. One, what is the scheduled offense? There is no answer. Which police agency has registered an FIR? There is no answer. Give us a copy of the FIR. There is no answer. So, in the absence of a scheduled offense, in the absence of a police agency registering an FIR and giving us a copy of the FIR, where is the question of ED investigating under the PMLA? This very simple questions, if there's no answer, obviously they are not following the law, and in a democracy, we are entitled to protest. Is there any BJP leader against whom the ED has registered a case in the last four or five years? Is there any BJP ruled state, like for example, Haryana, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Karnataka, where the ED has registered a case. This law applies to the whole of India. Why does it apply only to opposition states?
प्रधानमंत्री की अगुवाई वाली केंद्रीय कैबिनेट ने 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी को मंजूरी दे दी है। पिछले काफी समय से टेलीकॉम कंपनियां इसकी मांग कर रही थी। खबरों के अनुसार अगले महीने से नीलामी शुरू हो सकती है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में 14 जून को हुई केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में 5G स्पेक्ट्रम को लेकर बड़ा फैसला लिया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कैबिनेट 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी को मंजूरी दे दी गई है। टेलीकॉम विभाग इसी हफ्ते नीलामी के लिए आवेदन मांगना शुरू कर देगा। गौरतलब है कि टेलीकॉम कंपनियां लंबे समय से 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी की मांग कर रही थी। खबरों के अनुसार 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी अगले महीने शुरू हो जाएगी। सरकार ने नौ स्पेक्ट्रम की नीलामी की योजना बनाई है। यह नीलामी 20 वर्षों के लिए होगी। इसमें 600, 700, 800, 1800, 2100, 2300 और 2500 मेगाहर्ट्ज बैंड की नीलामी होगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मंगलवार को मुंबई में आईएनएस शिकारा हेलीपोर्ट पर महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, डिप्टी सीएम अजित पवार और प्रोटोकॉल मंत्री आदित्य ठाकरे ने स्वागत किया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महाराष्ट्र पुणे के देहू के कार्यक्रम के बाद मुंबई पहुंचे। इस वक्त पीएम मोदी का स्वागत करने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के साथ राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी, उप मुख्यमंत्री अजित पवार और पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे मौजूद थे। इसके बाद पीएम मोदी राजभवन पहुंचे। वहां प्रधानमंत्री ने जयभूषण बिल्डिंग का उद्घाटन किया। इसके बाद उन्होंने क्रांतिकारियों की गैलरी का उद्घाटन किया। राजभवन में क्रांतिकारियों की गैलरी उद्घाटन से जुड़े कार्यक्रम में पीएम मोदी और सीएम उद्धव ठाकरे एक साथ मंच पर नजर आए। भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना के नेतृत्व वाली महाविकास आघाड़ी के बीच चल रही शत्रुता के बीच उद्धव ठाकरे के साथ पीएम की यह पहली मुलाकात है, जो हनुमान चालीसा विवाद को लेकर तेज हुई है।
भारतीय सेना की तीनों शाखाओं में युवाओं की बड़ी संख्या में भर्ती के लिए नई स्कीम लॉन्च की गई है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ तीनों सेनाध्यक्षों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस योजना का ऐलान किया है। इसके तहत भारत सरकार सेना, नौसेना और वायुसेना में चार साल के लिए सैनिकों की भर्ती करेगी।
सुरक्षा मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति की बैठक में नई योजना को मंजूरी मिल जाने के थोड़ी देर बाद रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मीडिया के समक्ष इसका ऐलान किया। इस स्कीम के तहत नौजवानों को सिर्फ चार साल के लिए डिफेंस फोर्स में सेवा देनी होगी। सरकार ने यह कदम तनख्वाह और पेंशन का बजट कम करने के लिए उठाया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ तीनों सेनाध्यक्षों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस योजना का ऐलान किया। पहली भर्ती रैली नब्बे दिनों में होगी। इस सैनिकों को अग्निवीर कहा जाएगा। सिंह ने कहा कि अग्निपथ भर्ती योजना एक क्रांतिकारी पहल है जो सशस्त्र बलों को एक युवा प्रोफाइल पहचान करेगी।
सेना में भर्ती को लेकर रक्षा मंत्रालय की अग्निपथ योजना को लेकर मध्य प्रदेश सरकार ने भी बड़ा ऐलान किया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बड़ी घोषणा करते हुए कहा कि अग्निवीर जवानों को मध्य प्रदेश पुलिस की भर्ती में प्राथमिकता मिलेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि ऐसे युवा जो अग्निपथ योजना के तहत सेना में भर्ती होंगे, उनको मध्य प्रदेश की पुलिस में प्राथमिकता दी जाएगी। उन्होंने कहा कि चार साल के बाद ऐसे जवान जो अग्निपथ योजना के अंतर्गत सेना में भर्ती होंगे, जिनको अग्निवीर कहा जाएगा, उन्हें हम मध्य प्रदेश की पुलिस भर्ती परीक्षा में प्राथमिकता देंगे।
भारतीय सेना भारत का गौरव है और देशवासियों का अभिमान है। सेना के जवान हमारे हीरो हैं, रोल मॉडल है। युवाओं को भारतीय सेना से जोड़ने, देश की सीमाओं की सुरक्षा करने और भारत माता की एकता और अखंडता की रक्षा करने के लिए आज अग्निपथ योजना प्रारंभ करने की घोषणा की गई है। सेना से जवानों को जोड़ने की यह अद्भुत योजना है और इस योजना के लिए मैं हमारे प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी को हृदय से धन्यवाद देता हूं, रक्षा मंत्री जी को बधाई देता हूं। इस सेवा के माध्यम से न केवल हम भारत माता की सीमाओं की रक्षा करेंगे, बल्कि पैंतालीस हजार नौजवानों को देश की सेवा के अवसर के साथ साथ रोजगार भी मिलेगा। मैं युवाओं को आह्वान करता हूं, वे इस सेवा के अंतर्गत भर्ती के लिए आगे आएं, परीक्षा दें, सफल हों, देश की सीमाओं की सुरक्षा करें, अपने जीवन को सफल और सार्थक करें। चार साल के बाद ऐसे जवान जो अग्निपथ योजना के अंतर्गत सेना में भर्ती होंगे, जिनको अग्निवीर कहा जाएगा, उन अग्निवीरों को मध्य प्रदेश पुलिस की भर्ती में भी हम प्राथमिकता देंगे।
उत्तर प्रदेश सरकार ने मंगलवार को तबादला नीति 2022 को मंजूरी दे दी है। सीएम योगी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में इस पर मुहर लगी है। इस नीति के तहत 15 से 30 जून तक तबादले किए जाएंगे। वहीं योगी सरकार ने पुलिस विभाग में चालीस हजार भर्तियां करने का भी ऐलान किया है। अपर मुख्य सचिव सूचना नवनीत सहगल ने यह जानकारी दी है। नई ट्रांसफर नीति 2022 में एक जिले से तीन साल और एक मंडल में सात साल की नौकरी कर चुके समूह क, ख और ग के सभी कर्मचारी शामिल हैं। वे ट्रांसफर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस नीति में हर साल करीब 20% कर्मचारियों का ट्रांसफर हो सकेगा। अनुमान है कि इस साल कम से कम 2 लाख कर्मचारियों का रूटीन तबादला होगा।
छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा जिले के पिहरीद गांव में बाड़ी में बोर में गिरे 10 वर्षीय राहुल साहू को बाहर निकालने के लिए बचाव कार्य अभी भी जारी है। सुरंग के भीतर काम तेजी से चल रहा है। 10 साल के राहुल को बचाने की जद्दोजहद चौथे दिन भी जारी है। इस रेस्क्यू ऑपरेशन में लगा हर व्यक्ति, जवान, अफसर और आम नागरिक अपनी जिम्मेदारी को बखूबी निभा रहा है। राहुल को नीचे ऑक्सीजन दिया जा रहा है। कैमरे की मदद से राहुल की हर एक्टिविटी पर निगरानी रखी जा रही है और उस तक खाने की चीजें भी पहुंचाई जा रही है। Primetime खबरों में आज के लिए इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News. खबरों की अधिक जानकारी के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।